hello friends, मैं आदित्य और आपके अपने YouTube channel Always Study में आप सभी का स्वागत करता हूं। सबसे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, कमेंट करके बताया करिए कि आपको वीडियो कैसा लग रहा है, वीडियो को लाइक कर दिया करिए और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर भी कर दिया करिए। ठीक, तो जो टॉपिक चल रहा था पाचन तंत्र, उसके आगे से हम लोग बात करेंगे आज जो है कल क्या क्या चला था। मनुष्य के पाचन तंत्र के मुख्य आठ अंग भाग लेते हैं जो निम्नलिखित हैं। मुख के बारे में बात हुई थी, आमाशय के बारे में बात हुई थी, पक्वाशय के बारे में बात हुई थी और जो है ये तीन चीज़ों पे बात हुई थी। आज जो है छोटी आंत, बड़ी आंत, यकृत और पित्ताशय, ठीक है, ये सारी जो चीज़ें बची हुई हैं और अग्नाशय, इन सारी चीज़ों पे जो है पांच, अभी ये टॉपिक बचा हुआ है, पांचों टॉपिक पर बात होगी। ठीक, तीन टॉपिक तो आपका हो गया था कल के वीडियो में। आज के वीडियो में जो है छोटी आंत, बड़ी आंत, जो भी चीज़ें हैं ये नीचे जितने बच रहे हैं इन पे बात होगी। तो सबसे पहले है छोटी आंत। तो छोटी आंत पे बात करते हैं, छोटी आंत क्या होती है, कैसे कार्य करती है। चलिए बढ़ते हैं छोटी आंत पे। छोटी आंत, ठीक है, छोटी आंत में पाचन, इसको देखते हैं छोटी आंत में पाचन कैसे होता है। यकृत पक्वाशय के बाद भोजन छोटी आंत में पहुंचता है। जब भोजन मुख से होते हुए आता है, इसके बाद पक्वाशय, पक्वाशय में के बाद जब होता है नीचे यकृत, यकृत पक्वाशय के बाद भोजन छोटी आंत में पहुंचता है। ठीक है, इसके छोटी आंत के ऊपर पक्वाशय है। ठीक है, तो पक्वाशय से होते हुए भोजन जो है छोटी आंत में पहुंचता है, जहां पचे हुए भोजन से आवश्यक भोज्य पदार्थों का अवशोषण छोटी आंत के द्वारा किया जाता है। जो आवश्यक पदार्थ होते हैं उनका जो है अवशोषण जो है छोटी आंत करता है। छोटी आंत का सबसे लंबा भाग जो कि अवशोषण के बाद आवश्यक भोज्य पदार्थों के स्वागीकरण में सहायक होता है। ठीक है, छोटी आंत के बाद भोजन बड़ी आंत में प्रारंभिक भाग में पहुंचता है। छोटी आंत में इतनी क्रिया होने के बाद जो है भोजन बड़ी आंत में प्रवेश करता है। ठीक है, छोटी आंत की दीवारों से आंतरिक रस निकलता है। इनमें निम्न पांच एंजाइम उपस्थित होते हैं। कौन कौन से एंजाइम होते हैं, अब उन पांच एंजाइम पर जो है हम लोग बात करते हैं। पहले सबसे पहला है इरेप्सिन, ठीक, इरे इरे इरेप्सिन पहला है इरेप्सिन, दूसरा है सुक्रोज, तीसरा है मल्टोज, चौथा है लैक्ट्रेज, लैक्ट्रेज, पांचवा है लाइपेज। ठीक, पांचवा जो है वो है लाइपेज। ठीक, अब आगे देखते हैं, पहला जो था इरेप, इरेप्सिन। ठीक, तो इरेप्सिन पे हम लोग जो है बात करेंगे। इरेप्सिन क्या होता है? शेष प्रोटीन एवं पोटोज, शेष प्रोटीन एवं पेप्टोन को अमीनो अम्ल में परिवर्तित करता है। ये जो इरेप्सिन होता है ये जो है शेष प्रोटीन एवं पेप्टोन को अमीनो में, अमीनो अम्ल में परिवर्तित करता है। ठीक है, और आगे देखते हैं दूसरा सुक्रेज। अब सुक्रेज क्या होता है इस पे बात करेंगे। सुक्रेज को ग्लूकोज एवं फ्रुक्टोज में परिवर्तित करता है। सुक्रेज जो है वो ग्लूकोज को फ्रुक्टोज में परिवर्तित करता है। ठीक है, आगे और देखते हैं मल्टेज। मल्टेज, मल्टेज क्या होता है इस पे बात करते हैं। यह मल्टेज को ग्लूकोज एवं फ्रुक्टोज में परिवर्तित करता है। जो मल, ये जो मल्टेज है वो ग्लूकोज को फ्रुक्टोज में परिवर्तित करता है। यहाँ क्या होता था, ग्लूकोज को फ्रुक्टोज में परिवर्तित करता था सुक्रेज, और यहाँ मल्टेज जो है ये भी ग्लूकोज को फ्रुक्टेज, फ्रुक्टोज में परिवर्तित कर रहा है। ठीक है, आगे देखते हैं लैक्टोज। अब ये लैक्टोज क्या करता है इस पे बात करते हैं। यह लैक्टोज को ग्लूकोज एवं गैलेक्टोज में परिवर्तित करता है। ये जो लैक्टोज है ये ग्लूकोज को गैलेक्टोज में परिवर्तित करता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और अगला देखते हैं लाइपेज। ये आखिरी पांचवा है लाइपेज। आखिरी पांचवा क्या है, लाइपेज। अब लाइपेज क्या होता है इस पे बात करते हैं। यह इमल्सीफाइड्स को वसाओं को ग्लिसरीन तथा फैटी एसिड्स में परिवर्तित करता है। ठीक है, ये जो लाइपेज होता है। ठीक, अब आगे बढ़ते हैं, पांचवा देखते हैं बड़ी आंत। अभी छोटी आंत के बारे में बात हुई, अब जो है बड़ी आंत के बारे में बात करते हैं। बड़ी आंत क्या होती है। ठीक है, छोटी आंत के समाप्त होने के बाद पाचन बड़ी आंत में आरंभ होता है, अर्थात कि यहाँ पे पहुँच के ये अपना कार्य शुरू करता है बड़ी आंत में भोजन। यह छोटी आंत से अधिक चौड़ी होती है। भाई छोटी आंत थी तो छोटी रहेगी, बड़ी आंत है स्वाभाविक सी बात है ये बड़ी होगी। ठीक है, लगभग पाँच से छः फुट लंबी होती है। ये जो बड़ी आंत की लंबाई होती है चार से पाँच फुट की, इसकी जो है छोटी आंत से बड़ी आंत चौड़ी तथा लगभग चार से पाँच फुट लंबी होती है। ठीक है, इसका अंतिम डेढ़ अथवा दो इंच का भाग ही मल द्वार अथवा गुदा कहा जाता है। जो अंतिम भाग होता है दो इंच का भाग ही मलद्वार अथवा गुदा भाग कहा जाता है, ठीक है। और आगे देखते हैं, गुदा के ऊपर वाले चार इंच लंबे भाग को मलाशय कहते हैं। गुदा के ऊपर चार इंच लंबे भाग को मलाशय कहते हैं। यह बड़ी आंत छोटी आंत के चारों ओर घेरा डाले पड़ी रहती है। इस गति के कारण छोटी आंत से आए हुए आहार रस के जल भाग का शोषण होता है, ठीक है। छोटी आंत से बचा हुआ आहार रस जब बड़ी आंत में आता है तब उसमें पंचानवे प्रतिशत जल रहता है, ठीक है। जब छोटी आंत से बड़ी आंत में आहार आता है तो उसमें पंचानवे प्रतिशत जल रहता है, ठीक है। इसके अतिरिक्त कुछ भाग प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट तथा वसा का भी होता है। कुछ भाग जो है प्रोटीन का भी होता है, कार्बोहाइड्रेट का भी होता है और वसा का भी होता है। बड़ी आंत में इन सब का ऑक्सीकरण होता है, ठीक, तथा जल के बहुत बड़े भाग को सोख लिया जाता है। अर्थात कि ये सब जब मिक्स होते हैं, मिक्स होने के बाद इसका जो है जल का बहुत बड़ा भाग सोख लेता है, सूख जाता है, ठीक है। अनुमानित 24 घंटे में बड़ी आंत में 400 सीसी पानी का शोषण होता है। यहाँ से भोजन रस का जलीय भाग रक्त में चला जाता है। जो जलीय भाग होता है यहीं से रक्त में चला जाता है तथा गाढ़ा भाग विजातीय द्रव्य के रूप में मलाशय के मलाशय में होता हुआ मल द्वार से बाहर निकल जाता है, ठीक। और आगे देखते हैं, बड़ी आंत के निम्न सात भाग होते हैं। जो ये बड़ी आंत होती है इसके भी सात भाग हैं। अब इस सात भाग पर हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक। पहला है सीकम, ठीक। जो पहला है बड़ी आंत का जो सात भाग है उसका पहला भाग है सीकम। दूसरा है आरोही कोलम, ठीक, आरोही कोलम। तीसरा है जो है अनुप्रस्थ कोलम। चौथा क्या है, अवरोही कोलम, ठीक। चौथा जो है ये है अवरोही कोलम। पांचवा क्या है, सिग्मॉइड कोलम, ठीक है। पांचवा जो है सिग्मॉइड कोलम हो गया, ठीक। अब छठा देखते हैं, वो है मलाशय। छठा जो है मलाशय, ठीक है, छठा मलाशय। और सातवां क्या है, वो है गुदा द्वार, ठीक। सातवां क्या है, गुदा द्वार। तो यहीं तक ये वीडियो यहीं तक डिस्कस हुआ। इसके आगे कल हम लोग देखेंगे आगे वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.